क्या करेंगे चचा बाइडेन? एक तरफ ताइवान को बचाने की सोच रहे थे और यहाँ तो पंद्रह पंद्रह युद्धपोतों के साथ अमेरिका के जल क्षेत्र में ही घुसपैठ हो गई है। अमेरिका के अंदर घुसपैठ कर दिया है China और रूस ने, पंद्रह युद्धपोत के साथ उतरे हैं। जानेंगे अमेरिका ने फिर इसका रिएक्शन क्या दिया है। तो वहीं दूसरी तरफ अचानक से तीन देशों के ऊपर भारत की गाज क्यों गिरी है, China के एक बड़े सपने को क्यों भारत ने पल भर में कुचल दिया है। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। मैप में आपको ये जगह दिख रही होगी, इस जगह को कहते हैं अलास्का और अलास्का अमेरिका का सबसे बड़ा क्षेत्रफल की तुलना में राज्य है। यहाँ तीन राज्यों को अगर आप मिला देंगे तो उसके बराबर एक अकेला अलास्का है, टेक्सास, कैलिफोर्निया, मोंटाना। और आपको बता दें दुनिया में ये सातवां सबसे बड़ा प्रांत माना जाता है किसी देश का। खैर बड़ा है, क्षेत्रफल काफ़ी बड़ा है, लेकिन इसके इतिहास के बारे में एक चीज़ और जान लीजिए। इसका इतिहास ये अमेरिका का नहीं था, ये था रूस का। रूस का शासन यहाँ चलता था, लेकिन रूस ने अठारह सौ सड़सठ में इसे मात्र उस समय के हिसाब से 7.2 मिलियन डॉलर में बेच दिया। आज अगर हिसाब निकालेंगे तो करीब एक सौ इक्यावन मिलियन डॉलर इस दाम पर ही अलास्का को रूस ने बेच दिया। उस वक्त रूस ने ज़्यादा सोचा नहीं। क्यों? क्योंकि अलास्का को कंट्रोल करना रूस के लिए बहुत महंगा साबित होता था। काफ़ी दूर दराज इलाके में था। इसकी पॉपुलेशन थी करीब सात लाख छत्तीस हजार दो हज़ार बीस के अनुसार। और इस पॉपुलेशन में जो ये लाखों में देख रहे हैं, ये तो 2020 का आंकड़ा है, जिस समय बेचा था रूस ने, यहाँ जनसंख्या भी कम थी। अब कम जनसंख्या वाले इस इलाके को मेंटेन करने के लिए लाखों डॉलर रूस को खर्च करने पड़ते थे। रूस ने सोचा चलो इसे बेच ही दो, अमेरिका इसके नज़दीक पड़ रहा है, अमेरिका इसका इस्तेमाल कर लेगा, और अमेरिका भी इसे खरीदने को रेडी हो गया। तो ये बिक गया और अमेरिका ने इसे खरीद लिया। अलास्का में कुछ मॉडिफिकेशन किए गए, लोगों को बसाए गए, उद्योग लगाए गए, लेकिन ये जो अलास्का है ये धीरे-धीरे दुनिया के नज़रों में आने लगा, China के नज़रों में ज़्यादा आने लगा। क्यों? क्योंकि अलास्का के बर्फ़ पिघल रहे थे और इस बर्फ़ के नीचे खजाना दबा था। खजाने को सूंघ कर तो China कहीं भी घुस जाए। हुआ भी ऐसा ही। 2021 में China के युद्धपोत को इसके नज़दीक के एक द्वीप में देखा गया। दरअसल ये द्वीप जो है, ये द्वीप नज़दीक पड़ता है और जल क्षेत्र में पड़ता है अमेरिका के। क्योंकि अलास्का अमेरिका का हो गया तो इसके आसपास के इलाके भी तो हो गए।
2021 की इस घटना को उतना ध्यान नहीं दिया अमेरिका ने। फिर रूस के सर्विलांस विमान भी यहाँ पर दिखे, तब समझ में आने लगा कि यहाँ अलास्का में कुछ तो गड़बड़ है। फिर भी उतना ध्यान नहीं दिया गया, अलास्का को नज़रअंदाज किया अमेरिका ने। अलास्का में खजाना है, एक बार को तो ये भी बात होने लगी कि इस अलास्का रीजन को रूस कहीं ना कहीं वापस से पाना चाहता है। बीतते समय के साथ रूस के पास कई सारी शक्तियां आ गई हैं। चूँकि ये बर्फीला जगह है, इस बर्फीला जगह में कई बार बर्फ को तोड़ना पड़ता है। तोड़ने के लिए जहां रूस के पास चौवन कुछ तो ऐसे हैं जो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी से चलने वाले हथियार हैं, तो वहीं अमेरिका के पास मात्र दो आइस ब्रेकिंग हथियार हैं। पर तेल और गैस का भंडार अब अलास्का के इस रीजन में बहुत ज़्यादा निकलने लगा। अब देखा ये जा रहा है कि अलास्का के इस रीजन में अचानक से China और रूस के 11 युद्धपोत घुस आए हैं। जैसे ही ये खबर मिली है, इस खबर के बाद अमेरिका ने अपने डिस्ट्रॉयर को यहाँ दौड़ाया है। पर कहा जा रहा है कि यहाँ स्थिति थोड़ी टेंशन वाली बन गई है। अमेरिका ने बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं दिया है कि यहाँ पर क्या-क्या हो रहे हैं और कैसे China और रूस के युद्धपोत यहाँ पर घुस आए हैं। पर स्क्रीन पर आप देख सकते हैं आर्टिकल, कहा जा रहा है एक नहीं दो नहीं बल्कि नौ नौ युद्धपोत यहाँ पर एंट्री कर चुके हैं। पहली बार ऐसा हो रहा है जब रूस और China दोनों मिलकर युद्धपोतों को ताइवान की तरफ नहीं बल्कि अमेरिकी जल क्षेत्र में घुसा रहे हैं, यहाँ पर घुसपैठ कर रहे हैं। अब तक इस तरीके की घुसपैठ जापान के एरिया में ये लोग किया करते थे या फिर ताइवान के एरिया में किया करते थे। खैर, अब आगे समय बताएगा कि यहाँ पर क्या हो रहा है, क्या यहाँ युद्ध करने के मोड से आए हैं ये दोनों देश या फिर यूं ही कुछ डराने धमकाने के इरादे से आए हैं। सबसे अजीब बात यह है कि रूस के युद्धपोत तो चलो फिर भी ठीक हैं क्योंकि ये पास में ही पड़ते हैं इस इलाके के, लेकिन China के युद्धपोत भी वहां तक पहुंच गए हैं। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ 2021 में भारत सरकार ने एक नियम पास किया। 2020 में गलवान घाटी का कांड हुआ, जिसके बाद 2021 में सरकार ने कहा कि देखो अब जो नेटवर्क के चीज़ों को लोगे तो ऐसे जगह से लो जो विश्वासी हो और विश्वासी चीज़ें दे। कहने का अर्थ ये था कि जेटी और हुआवे इन दोनों के ऊपर कहीं ना कहीं प्रतिबंध सा लग गया। अब देखा ये जा रहा है कि 2021 में इस नियमों के विपरीत एक आर्टिकल आ रही है कि जेटीई फिर से भारत के मार्केट में घुस रहा है। क्यों ये आ रही है आर्टिकल? इसलिए आ रही है क्योंकि वोडाफोन आइडिया इन्होंने हाल में एक ऑर्डर दिया है। स्क्रीन पर आप ये क्लिप देख सकते हैं। अब इस ऑर्डर के क्या मायने हैं, क्या जेटीई और हुआवे को फिर से छूट मिल गई है? तो आपको बता दें जेटीई और हुआवे को छूट नहीं मिली है। हुआ ये जो कहा जा रहा है कि वोडाफोन आइडिया इन्होंने काफ़ी लंबे समय तक इनके ऑप्टिकल फाइबर्स, बहुत सारी चीज़ें इन्होंने इस्तेमाल कर रखी थी। अब अचानक से इनके लिए समस्या हो गई कि अपग्रेड करना है तो ये कैसे किसी और के पास जाएं। अपग्रेड करने के लिए तो इन्हें इसी के पास जाना होगा। तो इस मुश्किल में आखिरकार कहा जा रहा है कि भारत सरकार ने अनुमति दी कि चलो ठीक है, कोई नहीं, तुम अपग्रेड करा लो, चूँकि लाखों डॉलर अरबों डॉलर पहले ही खर्च कर चुके हो तो यहाँ पर ये काम करवा लो। अब आगे भविष्य में ऐसा न हो, इसके लिए भारत सरकार ने कुछ नियम बना दिए हैं। स्क्रीन पर आप आर्टिकल देख सकते हैं। भारत सरकार ने एक तरीके से एक रिस्ट्रिक्शन, एक प्रतिबंध थोप दिया है और ये प्रतिबंध तीन देशों पर किया है, पर सबसे ज़्यादा असर पड़ रहा है इस वक्त China के ऊपर। प्रतिबंध ये लगाए गए हैं कि तीन देश China, Korea, Indonesia, इनसे optical fibre अगर खरीदेंगे और ये अगर हमारे देश में बेचने की कोशिश करेंगे तो इन्हें anti-dumping duty देना होगा, यानी कि जो टैक्स होगा वो काफ़ी बड़ी मात्रा में होगा, जिसके बाद ये काफ़ी महंगे हो जाएंगे। जब ये महंगे हो जाएंगे तो हमारे देश में जो बन रहे हैं optical fibre उन्हीं का इस्तेमाल होगा। चूँकि ये कंपनियां सस्ते दरों पर देकर हमारे घरेलू मार्केट को तबाह कर रही थी, इसलिए सरकार ने anti-dumping duty इनके ऊपर लगा दिया है। अभी तो बहुत जगह फोर जी भी नहीं पहुंचा है। Four G, five G, six G इसके तरफ देश बढ़ रहा है, मतलब आने वाले समय में ऑप्टिकल फाइबर्स का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होगा। तो बेहतर है कि ये ऑप्टिकल फाइबर्स हमारे अपने देश के बने हुए हों, न कि किसी और देश के। वैसे आपको क्या लगता है, भारत सरकार ने जो फैसला लिया है वो सही है या नहीं? कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।